एक बार राजा विक्रमादित्य आखेट करते हुए बहुत दूर निकल गए। उनके साथ राज्य के कुछ विशेष व्यक्ति थे। उनके सेनापति और कुछ मंत्री भी उनके साथ थे। शिकार करते करते वो लोग थक गए और शाम भी होने को नजदीक थी। इसलिए विक्रमादित्य ने सबको कहा कि किसी रहने की जगह की तलाश करें, हम कल अपने राज्य को लौटेंगे। सब किसी रिहायशी इलाके की तलाश में चल पड़े। कुछ दूर चलने पर उन्हें एक गांव दिखाई पड़ा। गांव को देखकर सबको खुशी हुई और राहत मिली। चलो अच्छा हुआ कि रात बिताने के लिए गांव मिल गया, सेनापति ने सबसे कहा। सबने उनकी हाँ में हाँ मिलाई। जब सब गांव में पहुंचे तो अंधेरा होने को था। इतने लोगों के अस्त्र शस्त्र के साथ गांव में आने से गांव वाले भयभीत हो गए। पर जब उन्हें पता चला कि राजा विक्रमादित्य हैं तो चारों ओर हर्षोल्लास का वातावरण हो गया। गांव का मुखिया गांव के लोगों के साथ उनके स्वागत को दौड़ आया। राजा ने जब सबको आते देखा तो आगे बढ़कर हर व्यक्ति से मिले। विक्रमादित्य की इसी खूबी के कारण लोग उन्हें पसंद करते थे। आदर के साथ मुखिया विक्रमादित्य को अपने घर ले गया। सबके रहने की व्यवस्था की और अपने घर भोजन बनवाया। जब सबने भोजन कर लिया तो राजा विक्रमादित्य बाहर आकर बैठ गए। वह बाहर बैठकर सबसे बात कर रहे थे, तभी उनमें से एक ब्राह्मण आगे आकर बोला कि हे प्रभु, यदि आपकी आज्ञा हो तो मैं अपने घर जाऊं, मेरी पत्नी के संतान होने वाली है। हाँ, क्यों नहीं ब्राह्मण देव, आप अवश्य जाएं, साथ में मैं भी चलता हूं ताकि तुम्हारी तकलीफ कम कर सकूं। ब्राह्मण जानता था कि राजा एक बार को जिद कर लें तो वह करके ही मानते थे। ब्राह्मण ने उन्हें भी अपने साथ ले लिया। बाकी लोगों को आराम करने को कहकर वो उस ब्राह्मण के साथ चले गए। जब तक वो ब्राह्मण के घर पहुंचे तो पता चला कि उसकी पत्नी के संतान हो चुकी है और वह भी पुत्र है। ब्राह्मण बहुत खुश हुआ और बोला, राजन, यह आपके चरण कमलों के मेरे घर में पधारने से हुआ। राजा विक्रमादित्य बोले, हे ब्राह्मण, यह सब तुम्हारे कर्मों का फल है। आज रात मैं तुम्हारे इस पुत्र के आसपास रहूंगा और यह देखूंगा कि विधि इसके भाग्य में क्या लिखती है। उन्होंने अपनी चारपाई मुख्य दरवाजे के पास डाल ली। ब्राह्मण ने भी अपनी चारपाई उन्हीं के पास बिछा ली। कुछ देर वो आपस में बात करते रहे, फिर ब्राह्मण सो गया। विक्रमादित्य को नींद आ रही थी। वह तो विधि की प्रतीक्षा में थे।
सुबह छह बजे विदना आ पहुँची उस बच्चे का भाग्य लिखने। विक्रमादित्य ने उस समय उनसे कुछ भी नहीं कहा। जब वह जाने लगी तब विक्रमादित्य उन्हें रोक लिए। बोले, देवी कृपया क्या आप मुझे बता सकती हैं कि इस बच्चे के भाग्य में क्या लिखा है? उन्होंने मना करते हुए कहा कि यह संभव नहीं। किसी की नियति में मैंने क्या लिखा है यह बताने में असमर्थ हूँ मैं। कुछ और पूछो तो शायद मैं बता सकती हूँ। नहीं देवी, बिना जाने मैं आपको जाने नहीं दूँगा, विक्रमादित्य ने उनसे कहा। बड़ी अजीब स्थिति उत्पन्न हो गई। आखिर में विदना ने हथियार डालते हुए कहा, देखो विक्रम, मैं नियम के विरुद्ध जाते हुए तुम्हें सिर्फ एक बात बता सकती हूँ। यदि तुम्हें पसंद है तो मैं बताऊँ, वरना मुझे आपके विरोध वरना मुझे आपके विरोध के उपरांत भी जाना पड़ेगा। विक्रमादित्य को भी उनकी परेशानी सही लगी तो बोले, आप क्या बता सकती हैं क्या बच्चा कितने वर्ष जिएगा? विदना ने बताया कि इस बच्चे की मौत विवाह के समय होगी, इसे एक शेर मार देगा। धन्यवाद देवी कहते हुए विक्रमादित्य ने उन्हें प्रणाम किया। फिर देवी अंतर ध्यान हो गई। जब सुबह विक्रमादित्य वहाँ से रवाना होने लगे तो ब्राह्मण को बुलाकर कहा, जिस दिन तुम इस बच्चे का विवाह करना मुझे निमंत्रण भेज देना, मैं इसके विवाह में शामिल हो जाऊँगा। ब्राह्मण ने कहा, ठीक है महाराज, इसके विवाह का पहला न्योता मैं आपको ही भेजूँगा। विक्रमादित्य फिर वहाँ से अपने नगर वापस लौट आए। इस घटना को बारह वर्ष बीत गए। एक दिन राजा विक्रमादित्य दरबार में लोगों की फरियाद सुन रहे थे, तभी एक हरकारा पत्र लेकर आ गया। राजा ने मंत्री को पत्र पढ़ने को कहा। मंत्री ने पत्र पढ़कर बताया कि यह पत्र किसी ब्राह्मण का है। उसने अपने पुत्र के विवाह पर आपको आमंत्रित किया है। राजा विक्रमादित्य को याद आ गई वह बारह साल पुरानी घटना, जिसमें उन्होंने स्वयं ही ब्राह्मण को खुद को निमंत्रण देने को कहा था। उन्होंने तुरंत सेनापति को आदेश दिया कि उनके इस ब्राह्मण के घर जाने की तैयारी करें। अगले दिन प्रातः राजा उस गाँव के लिए निकल पड़े। शाम तक राजा उस ब्राह्मण के घर पर पहुँच गए। ब्राह्मण ने राजा का स्वागत किया। राजा ने सेनापति को एकांत में बुलाकर आदेश दिया कि वह ब्राह्मण के घर के चारों ओर अपने आदमी सादे वेश में लगा दे, कोई चिड़िया भी भीतर प्रवेश ना कर सके। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि किसी को भी यह पता ना चले कि हम ऐसा कर रहे हैं। महाराज, क्या मैं जान सकता हूँ कि किस प्रकार की समस्या आने वाली है? अभी तुम थोड़ा धीरज रखो, मैं शीघ्र ही तुम्हें अपनी बात बता दूँगा।
सेनापति अपने कार्य में मुस्तैद हो गया। बारात रवाना होने की बेला आ गई। अभी तक कोई दुर्घटना नहीं घटी। राजा ने मन में ठान लिया था कि वह नियति को बदल कर ही मानेंगे। बारात रवाना हो गई, दूल्हा पालकी में बैठ गया। सेनापति और राजा दोनों अपने अपने अश्वों पर सवार होकर पालकी के साथ चल रहे थे। अचानक पालकी से दूल्हे के चिल्लाने की आवाज़ आने लगी। राजा ने कहारों से पालकी नीचे रखने को कहा। जैसे पालकी रखी गई तो राजा स्वयं भागकर पालकी के पास गए। पर्दा उठाकर देखा, पाया दूल्हा बेहोश था, भीतर कुछ भी नहीं था। राजा सोचने लगे कि आखिर हुआ क्या, जिसके कारण दूल्हा मूर्छित हो गया। तुरंत वैद्य को ढूंढा गया। वह जल्दी मिल गए, क्योंकि वो भी बारात में शामिल थे। उन्होंने दूल्हे की जाँच की। वह चौंक उठे जब उन्हें दूल्हा मृत मिला। उन्होंने राजा को कहा कि दूल्हे की मृत्यु हो चुकी है। राजा हैरान हो गए। आखिर जब इसकी मौत शेर के कारण होनी थी तो पालकी में बैठा बैठा कैसे मर गया? उन्होंने दोबारा पालकी का निरीक्षण किया तो पाया पालकी में पर्दे के पीछे एक शेर का चित्र था। राजा को विश्वास हो गया कि यही शेर इसकी मृत्यु का कारण हुआ है। मतलब नियति की विजय हो गई, पर राजा अपने निश्चय पर अडिग थे। उन्होंने ब्राह्मण को कहा कि तुम इसके शरीर को वैद्य की सहायता से सुरक्षित रखो, मैं शीघ्र इसके सही होने का उपाय करता हूँ। और कोई यह बात कहता तो लोग विरोध करते, पर यह बात स्वयं विक्रमादित्य ने कही थी तो वह झूठी होने की संभावना ना के बराबर थी। वैद्य ने उसके मृत शरीर को औषधियों का लेप लगाकर रख दिया और राजा विक्रमादित्य उसके लिए औषधि की तलाश में निकल पड़े। राजा विक्रमादित्य वहाँ से निकलने के बाद दिन भर चलते रहे। दिन में कहीं भी भोजन का प्रबंध नहीं हो पाया। शाम तक घोड़ा भी निढाल होकर धीरे धीरे चलने लगा। राजा को लगा कि यदि इस जानवर के लिए भोजन और जानवर की व्यवस्था नहीं की, राजा को लगा कि यदि इस जानवर के लिए भोजन की व्यवस्था नहीं की तो यह बीमार पड़ सकता है, इसलिए पहले इसके भोजन की व्यवस्था करता हूँ। उन्होंने घोड़े को पास एक सूखे वृक्ष के साथ बांधकर खुद उस पर चढ़ गए, यह देखने के लिए कि आसपास कोई नदी या गाँव है या नहीं। पेड़ से उन्हें दूर एक गाँव और नदी दोनों दिखाई पड़े। पेड़ से उतरकर पैदल ही वह उसी दिशा में चल पड़े। घोड़े की रास उन्होंने अपने हाथ में पकड़ रखी थी। दोनों पैदल ही चलकर उस नदी के किनारे पहुँच गए जो गाँव के बिल्कुल करीब थी। नदी काफी चौड़ी और गहरी प्रतीत हो रही थी। विक्रमादित्य ने सबसे पहले घोड़े को भरपेट जल पिलाया और फिर खुद जल पिया। फिर घोड़े को नदी के किनारे चढ़ने को छोड़ दिया और खुद पास ही में पड़ी एक विशाल शिला पर लेटकर आराम करने लगे।
दो घड़ी आराम करने उपरांत वो उठकर बैठ गए। देखा, घोड़ा अभी मस्त होकर घास चर रहा था। फिर उन्होंने सूरज की ओर देखा तो वह अब अस्ताचल हो चुका था। सूरज डूबे, इससे पूर्व मुझे इस गांव में पहुंचकर अपने लिए कोई सराय तलाश कर लेनी चाहिए। वह घोड़े पर सवार होकर नदी के किनारे किनारे चलने लगे। वह ऐसी जगह की तलाश कर रहे थे जहां नदी कम गहरी हो, ताकि वह उस पार जा सकें। आखिर थोड़ी देर की तलाश के उपरांत नदी में ऐसी जगह दिखाई पड़ गई जहां जल का स्तर काफी कम लग रहा था। उन्होंने ईश्वर का नाम लेकर घोड़े को उसी जगह नदी में उतार दिया। उनका अंदाजा सही निकला। वह आराम से नदी पार कर गए। नदी पार करके वो गांव में प्रवेश कर गए। शाम होने के कारण गांव में ज्यादा हलचल थी। उन्होंने एक वृद्ध व्यक्ति से पूछा, काका, यहाँ रात में रुकने के लिए क्या कोई स्थान मिल सकता है? मैं एक मुसाफिर हूँ, बस रात भर रुकूंगा और फिर सुबह वापस चला जाऊंगा। इस गांव में एक सराय है, पर वह अभी कुछ दिनों से बंद है, उस वृद्ध ने विक्रमादित्य को बताया। काका, आप कोई और जगह बताओ, मुझे तो बस रात भर ही रुकना है, विक्रमादित्य ने अनुरोध करते हुए कहा। वृद्ध कुछ देर सोचता रहा, फिर उसने विक्रमादित्य से कहा, प्रबंध तो हो जाएगा बेटे, पर मुझे उनसे बात करनी होगी। चलो तुम मेरे साथ कोशिश करके देखते हैं। वह विक्रमादित्य को लेकर एक मकान पर पहुंचा, जहां एक वृद्धा चारपाई पर बैठी अपनी नाती को कोई कहानी सुना रही थी। वृद्ध ने वृद्धा को नमस्कार करके पूछा कि क्या वह एक मुसाफिर को रात भर रहने का आश्रय दे सकती है? बुढ़िया ने विक्रमादित्य को देखते हुए पूछा, कौन व्यक्ति है? वृद्ध ने विक्रमादित्य की ओर इशारा कर दिया। बोला, यही है, बस रात भर रहेंगे, सुबह अपने रास्ते चले जाएंगे। बुढ़िया थोड़ा लालची प्रवृत्ति की थी, इसलिए बोली, कितना भाड़ा दे सकते हैं ये? विक्रमादित्य ने आदर से कहा, माँ, आप जितना कहोगी उतना मैं दे दूंगा, बस रात भर रहने दो। ठीक है, तो रात भर रहने का एक आना लूंगी। सोच लो, क्या तुम ज्यादा नहीं मांग रहे हो बहन? उस वृद्ध ने उस वृद्धा से कहा। मुझे मंजूर है बाबा, मैं इन्हें एक आना दे दूंगा, विक्रमादित्य ने उस वृद्ध काका से कहा। लेकिन यह सही नहीं है बेटे, वृद्ध ने पुनः अपनी बात दोहरा दी। कोई बात नहीं काका, इन्हें भी पैसे की जरूरत है, इसलिए कोई ज्यादा नहीं है। ठीक बात कह रहे हो बेटे, उस वृद्ध ने विक्रमादित्य की बात को समझते हुए कहा।
उसी समय विक्रमादित्य ने एक आना निकालकर उस वृद्धा की हथेली पर रख दिया। पैसा मिलते ही वृद्धा बहुत खुश हो गई, बोली, आओ मेरे साथ, मैं तुम्हारे सोने का प्रबंध कर देती हूँ। वह एक कमरे में लेकर विक्रमादित्य को गई। वहां एक चारपाई बिछी हुई पड़ी थी। बोली, यह तुम्हारे सोने के लिए है। विक्रमादित्य आराम से उस बिस्तर पर जाकर लेट गए। वृद्धा जब जाने लगी तो रुककर विक्रमादित्य से बोली, देखो युवक, तुम किसी अच्छे और बड़े परिवार के दिखाई पड़ते हो। यहाँ तुम्हारे मुताबिक सुविधाएं मिलना मुश्किल है, पर रात गुजारने भर का प्रयास मैं कर सकती हूँ। तुम थोड़ा और प्रतीक्षा कर लो, हमारे घर जो भी व्यंजन बना होगा मैं शीघ्र ही तुम्हारे लिए लेकर आती हूँ। विक्रमादित्य उस वृद्धा की स्पष्टवादिता से बहुत ही प्रसन्न हुए और बोले, माई, मुझे बहुत ही तीव्र क्षुधा लगी हुई है, अतः जो भी जितना भी है जल्दी मिल जाए तो मेरे लिए सही रहेगा। बुढ़िया बोली, ठीक है पुत्र, मैं शीघ्र ही कुछ उपलब्ध कराने का प्रयास करती हूँ। फिर वह जल्दी से वहां से चली गई। मुश्किल से कुछ समय बाद वह फिर आ गई। इस बार उसके साथ नौ दस बरस का नाती था। दोनों ने अपने हाथ में पर्याप्त भोजन सामग्री और जल से भरी बाल्टी ले रखी थी। केले के पत्तों पर उसने भोजन परोस दिया। दाल, चावल, सब्जी और रोटी जो उनके पास मौजूद था वह लाकर विक्रमादित्य के सामने परोस दिया। भूख तीव्र होने के कारण विक्रम ने भी शीघ्रता का परिचय दिया। जल्दी जल्दी भोजन करने के उपरांत विक्रम ने उस वृद्धा को धन्यवाद कहा। बुढ़िया ने सारे बर्तन समेटे और फिर वहां से चली गई। खाना खाते ही विक्रम को गहरी नींद ने आ दबोचा। रात को बारह बजे अचानक विक्रम की आंख खुल गई। उन्हें बाहर किसी स्त्री के रोने की आवाज सुनाई पड़ी। उन्हें प्रतीत हुआ जैसे कोई स्त्री करुण स्वर में विलाप कर रही है। विक्रमादित्य जल्दी से अपने बिस्तर से उठ खड़े हो गए और फिर अपने कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर आ गए। वह आवाज का पीछा करते हुए ऐसी जगह पहुंचे जहां से दीपक का प्रकाश आ रहा था। उन्होंने भीतर झांक कर देखा, अंदर एक युवा औरत और वृद्धा आपस में बातें करते हुए रो रही थी। राजा से रहा नहीं गया, वो भीतर उनके करीब चले गए। राजा को देखते ही दोनों स्त्रियां खड़ी हो गईं। युवा स्त्री ने राजा के सामने एक लंबा घूंघट निकाल लिया। विक्रम ने वृद्धा को पहचान लिया। यह वही वृद्धा थी जिसने उन्हें भोजन करवाया था। विक्रम ने उनसे पूछा कि आखिर ऐसी क्या पीड़ा तुम्हारी है जिसके कारण तुम इतनी रात में करुण क्रंदन कर रही हो।
भैया, आप मुसाफिर हैं, जाकर आराम करें, इसलिए आप जानकर क्या करोगे? वृद्धा ने कहा। देखो अम्मा, आपकी बात सही है कि मैं मुसाफिर हूं, पर हूं तो एक आदमी ही ना। मैं आपकी पीड़ा से अछूता नहीं रह पा रहा, इसलिए आप लोगों से अनुरोध करता हूं कि मुझे अपनी तकलीफ से वाकिफ करवाएं। हो सकता है मैं आपकी समस्या का कोई समाधान निकालने में कामयाब हो जाऊं। वृद्धा ने सोचा कि जब यह युवक हमारे साथ इतनी आत्मीयता जता रहा है तो क्यों ना हम इसे अपनी समस्या से अवगत करा दें। बुढ़िया ने पास रखी चारपाई पर विक्रम को बैठने को कहा। फिर बोली, बेटा, तुम्हारे जितनी उम्र का हमारा लड़का स्वर्ण नगरी राज्य में कमाने के लिए गया था, आज दो वर्ष हो गए पर वह वापस लौटकर नहीं आया। हम दोनों उसी को याद करके दुखी होती हैं। विक्रम को उनकी तकलीफ काफी लगी। बोले, अम्मा तो चिंता मत कर, मैं कल यहां से उसी प्रदेश को जा रहा हूं। वहां पहुंचकर तुम्हारे लड़के की तलाश जरूर करूंगा। जैसे ही वह मिल जाएगा मैं उसे वापस भेज दूंगा। विक्रम के आश्वासन से वृद्धा बहुत खुश हो गई। उसने विक्रम को ढेरों ढेरों आशीर्वाद दिए। उसके आशीर्वाद से विक्रम भाव विभोर हो उठे। सुबह विक्रम जब रवाना होने लगे तो वृद्धा ने जबरदस्ती राह के लिए भोजन बांध कर दे दिया। विक्रम उसके इस प्रेम से बहुत ही प्रसन्न हो गए। फिर पैरों को स्पर्श करके आगे के लिए रवाना हो गए। विक्रमादित्य वहां से रवाना होकर आगे बढ़ गए। दोपहर तक वो एक ऐसे राज्य में पहुंच गए जिसका राजा बहुत ही दानी था। वहां लोगों से पता चला कि राजा रोज एक मन सोना गरीबों को दान करता था। उसके दान की चर्चा चारों ओर फैली हुई थी। राजा विक्रमादित्य के हृदय में उस राजा के प्रति बहुत ही आदर पैदा हो गया। उन्होंने उस राजा से मिलने की सोची। तभी उन्हें वृद्धा के बेटे की याद आ गई और बोले, मुझे पहले उस वृद्धा माँ की समस्या का निदान करना है, उसके उपरांत ही राजा से मैं मिलूंगा। वो लोगों से पूछते पूछते उस वृद्धा के पुत्र तक पहुंच गए। उन्होंने उस वृद्धा के पुत्र को बताया कि वह उनके घर से होकर आया है। उसके परिवार के सदस्य बहुत ही दुखी हैं। वह एक बार जाकर उनसे मिल ले ताकि उनके मन को शांति मिल जाए। विक्रमादित्य की बात सुनकर वह दुखी होकर बोला, मित्र, मैं जाने की काफी दिनों से सोच रहा था, पर राजा जाने नहीं दे रहा। कहता, पहले अपने जैसा कोई विश्वास पात्र व्यक्ति लाकर दो, फिर घर जाओ। अब तुम्हें बताओ कि मैं ऐसा व्यक्ति कहां से ढूंढ कर लाऊं।
तभी राजा विक्रमादित्य ने उससे कहा कि मैं तुम्हारी जगह देखभाल करूंगा। उसे विक्रमादित्य की बात उचित लगी। बोला, चलो एक बार राजा से मैं आपको मिलवा। बोला, चलो एक बार राजा से मैं आपको मिलवा दूं। वह विक्रमादित्य को लेकर राजा के पास पहुंचा। उसने विक्रमादित्य की ओर इशारा करके यह बताया कि यह मेरा भाई गांव से आया है, मेरे जगह यह काम करेगा और मैं अब गांव जाऊंगा। राजा को क्या तकलीफ होनी थी, उसने उसे जाने को कह दिया। वह व्यक्ति गांव चला गया। अब उसके स्थान पर राजा विक्रमादित्य काम करने लगे। वो रोज देखते कि राजा रात में चार बजे उठकर कहीं जाता है, फिर सुबह छह बजे वापस आता है। उस समय उसके हाथ में एक गठरी रहती है। सुबह स्नान और पूजा के बाद वह एक मन स्वर्ण दान करता है। यह उसका नित्य का नियम था। विक्रमादित्य ने मंत्रियों वगैरह से बात करके पता किया कि आखिर राजा इतना सोना कहां से दान करता है। मंत्रियों ने बताया कि यह दान राजा राज्य के खजाने से नहीं दान करता, अपितु वह कहीं और से लेकर आता है, लेकिन कहां से आज तक किसी को पता नहीं। विक्रमादित्य ने मन में विचार किया कि आज वह राजा पर नजर रखेगा, देखते हैं कि वह स्वर्ण कहां से लेकर आता है। अगले दिन जब राजा सुबह चार बजे उठकर जाने लगा तो विक्रमादित्य उसके पीछे चल पड़े। राजा एक भैरवी के मंदिर के पास पहुंचा जो घने जंगल में था। राजा विक्रमादित्य भी मंदिर के एक अंधेरे कोने में छुपकर बैठ गए। जहां वो छुपे थे वहां से सब कुछ दिखाई पड़ रहा था। थोड़ी देर में विक्रमादित्य ने देखा कि मूर्ति से भैरवी प्रकट हुई और राजा को उठाकर तेल के जलते कड़ाह में डाल दिया। जब राजा का शरीर पक गया तो उस भैरवी ने उनका भोजन किया। फिर उसने राजा की हड्डियों को इकट्ठा किया और फिर अपने हाथ में ली। एक बोतल में कोई रसायन राजा की अस्थियों पर डाल दी। रसायन ने जैसे ही राजा की अस्थियों को स्पर्श किया वह पुनः जीवित हो उठा। देवी ने अपने पास रखी एक झोली में एक मन स्वर्ण निकाल कर राजा को दिया। राजा वह स्वर्ण लेकर अपने महल की ओर चल पड़ा। रास्ते में विक्रम सोचने लगा कि यह राजा कितना महान है, रोज अपने शरीर को जलाकर स्वर्ण लेता है और वह स्वर्ण रोज प्रातः दान कर देता है। मुझे इसकी समस्या का निदान करना होगा, वरना इसकी पीड़ा यूं ही चलती रहेगी। अगले दिन विक्रमादित्य ने राजा के भोजन में मादक औषधि मिला दी ताकि राजा गहरी नींद में सो जाए और सुबह उठ ना पाए। जब अगले दिन सुबह के चार बजे तो राजा नशे के प्रभाव के कारण उठ नहीं पाया। विक्रम ने राजा का वेश धारण किया और खुद चल पड़े उस भैरवी के पास।
इस बार राजा विक्रमादित्य ने अपने शरीर पर तरह तरह के मसाले लगा लिए थे। जब भैरवी ने उन्हें पकाकर खाया तो मसाले के कारण बहुत ज़्यादा स्वाद का एहसास हुआ। उसने जब रसायन को विक्रमादित्य के शरीर पर डाला तो वह जीवित हो उठा। वह बोली, हे राजन, आज तेरे शरीर के मांस में बहुत अधिक स्वाद था, इसलिए मैं तुझ पर बहुत अधिक प्रसन्न हूँ। तुझे जो मांगना है मांग ले, मैं तुझे प्रदान करूँ। विक्रम बोले, हे भैरवी, मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे वह अमृत वाला पात्र जिससे तुम राजा को रोज जीवित करती थी और वह स्वर्ण वाली अक्षय झोली प्रदान कर दो। यह सब दिया तुझे और कुछ मांग मुझसे। तो देवी, मैं चाहता हूँ कि तुम यह मंदिर छोड़कर चली जाओ, फिर कभी यहाँ नहीं आना। अब देवी करती क्या? उसने वचन दिया था, इसलिए मानना ज़रूरी था। वह मंदिर छोड़कर चली गई। सुबह राजा की आँख खुली तो वह घबरा उठा। आज वह सोता रह गया था। अब वह अपने नियमित धर्म का पालन कैसे करेगा? फिर भी वह तुरंत मंदिर की ओर दौड़ कर गया, पर मंदिर में देवी मौजूद नहीं थी। अब वह क्या करे? कैसे आज वह दान करेगा? वह महल तो वापस लौट आया, पर बेचैन हो उठा। तभी राजा विक्रमादित्य उसके पास गए और बोले, राजन, आज आप बहुत ज़्यादा चिंतित हैं, क्या मैं जान सकता हूँ? क्या करेगा तू जानकर? राजाओं की चिंता का समाधान राजा ही कर सकता है। फिर भी यदि आप मुझे बताएँगे तो मैं प्रयास करूँगा कि आपकी समस्या का निवारण हो जाए। क्या तुम राजा विक्रमादित्य हो क्या? यदि आप विक्रमादित्य को ही बता सकते हैं तो समझ लो, मैं विक्रमादित्य ही हूँ। विक्रम की बात सुनकर राजा आश्चर्यचकित उनकी ओर देखने लगे। फिर हैरत से पूछा कि आप राजा विक्रमादित्य हो क्या? हाँ राजन, मैं विक्रमादित्य हूँ। फिर विक्रम ने सारी आप बीती राजा को सुना दी। सुनकर राजा उनके पैरों में गिर पड़ा, बोला, राजन, आपने मेरा सेवक बनकर मेरी सेवा की, मैं पाप का भागी बन गया। विक्रम ने राजा को उठाकर सीने से लगाया और बोले, कोई बात नहीं, आप दुखी ना होवें। यह लो अक्षय थैली, अब आपको अपनी रोज रोज बलि नहीं देनी पड़ेगी। फिर राजा विक्रमादित्य वापस उस जगह पहुँचे जहाँ ब्राह्मण के पुत्र का शव रखा था। उन्होंने अमृत के कुछ बूंदों से उसे पुनर्जीवित कर दिया। सब लोग उनकी जय जयकार करने लगे। राजा अपने राज्य को लौट गए। मित्रों, कथा का यह दूसरा भाग आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और कथा का अगला भाग आप सुनना चाहते हैं कमेंट अवश्य कीजिएगा।